हेलो दोस्तों, मैं s.s. mudgal करता हूं आप सभी का स्वागत mudgal classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है तुगलक वंश या गयासुद्दीन तुगलक। तो गयासुद्दीन तुगलक जो है, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था गाज़ी मलिक के बारे में। गाज़ी मलिक का ही जो दूसरा नाम है वो गयासुद्दीन तुगलक है, जिसका शासनकाल रहा 1320 से लेकर 1325 तक। तो इसके बारे में हम जान लेते हैं कि इसका मतलब जो है किस तरह से इसका क्या परिचय है, कौन था ये, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले हम इसका परिचय जान लेते हैं। इसका वास्तविक नाम है क्या? गाज़ी मलिक। इसका वास्तविक नाम क्या था? गा-, गाज़ी मलिक। और इसका शासनकाल रहा 1320 से 1325, यानी 5 साल का इसका शासनकाल रहा है। और तुगलक वंश की इसने स्थापना की थी। उसके बाद अब स्थापना कर दी। सबसे पहले इसने स्थापना करने के बाद सबसे पहला काम किया, जो एक शहर की स्थापना की, इसने शहर बसाया जिसका नाम था tughalakabaad. उसके बाद ये एक ऐसा प्रथम सुल्तान था जिसने सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण करवाया, नहरों का, ठीक है। सिंचाई के लिए जो सबसे पहला जो निर्माण करवाया था नहरों का, वो किसने करवाया था? किसने करवाया था? हमारे जलालुद्दीन गयासुद्दीन तुगलक ने, ठीक है। उसके बाद इसने इसका पहला अभियान जो रहा है, इसके अभियानों के बारे में अगर हम बात करें तो इसका पहला अभियान रहा है तेलंगाना अभियान। तेलंगाना अभियान हमने पिछली बार पढ़ा था पिछली वीडियो में कि वहाँ पर काकतीय वंश चला करता था, ठीक है। जब खिलजी वंश समाप्त हुआ तो जो काकतीय वंश था, काकतीय वंश के लोगों ने वहाँ मतलब अपने आप को वहाँ पे स्वतंत्र घोषित कर लिया और जो दिल्ली सल्तनत की अधीनता थी उसको स्वीकार करने से मना कर दिया था कि हम दिल्ली सल्तनत के, अ, जो है भागीदार नहीं होंगे, हम एक स्वतंत्र राज्य है हमारा। उसके बाद इसी, जब वहाँ पर विद्रोह हुआ तो उस विद्रोह का दमन करने के लिए जो गयासुद्दीन तुगलक था उसने अपने पुत्र को भेजा जिसका नाम था शहजादा जोना खान। ये शहजादा जोना खान वही है जिसे बाद में चल के जिसे मुहम्मद बिन तुगलक के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। इसको 1323 ईस्वी में जो है इन्होंने कहाँ भेज दिया? तेलंगाना अभियान पर भेज दिया। अब इसने क्या किया, वहाँ जाके इसने उन लोगों पर आक्रमण किया, वहाँ पर जो युद्ध वगैरह किए। उसके बाद waarangal को और दिल्ली में दोबारा मिला लिया, ठीक है। और इस बार मिलाया तो मिलाया, इसका नाम भी बदल दिया, जिसका नाम क्या रखा? सुल्तानपुर, ठीक है। उसके बाद यहाँ से, से ये निमटे। उसके बाद क्या हुआ कि मतलब जो है तेलंगा-, तेलंगाना अभियान के बाद जो है एक बंगाल में विद्रोह कर दिया। बंगाल का इख्तिदार हुआ करता था बुगारा खान, जिसने 1325 में अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया।
उसे नियंत्रित करने के लिए जो है गयासुद्दीन तुगलक जी जो है गए बड़े बन के दिल्ली से बंगाल। उसके बाद जो है इन्होंने जब वहाँ पर गए तो उसके बाद एक इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो हमारा ये आज का टॉपिक है, इस टॉपिक में एक सबसे अच्छा जो एक कहावत कही जाती है जिसका नाम दिल्ली अभी दूर है, है ना। तो जो ये जो कहावत है ये निज़ामुद्दीन औलिया जी के द्वारा कही गई है। तो इसमें इसके बारे में हम जिक्र करेंगे, बहुत ही डिटेल में जानेंगे इसके बारे में क्या हुआ था, कैसे हुआ था। अब जैसे ही जो गयासुद्दीन तुगलक था वो दिल्ली से बंगाल गया तो उसी के समकालीन जो संत संत थे जिनका नाम था hazratnizamuddinauliya, इन्होंने दिल्ली में ऐलान करवा दिया। ऐलान क्या करवाया कि अब जो है गयासुद्दीन तुगलक कभी वापस नहीं आएगा। अब जब वापस नहीं आएगा तो आप जो है इसको शहजादा जोना खान जो है यानी मुहम्मद बिन तुगलक, इसको जो है अपना अगला सुल्तान मान लीजिए। अब जो hazratnizamuddinauliya थे, इनकी जो जनता थी, दिल्ली की जनता, वो इनका बहुत कहना मानती थी। उन्होंने एक बार ही कहा और इन्होंने मान लिया। अब इन्होंने जो है खुसरो शाह से पाँच लाख टके उधार लिए थे। टके का मतलब होता है स्वर्ण मुद्राएं। पाँच लाख लिए थे उधार जो गयासुद्दीन तुगलक को देने थे। इन्होंने ये गयासुद्दीन तुगलक को तो दिए नहीं, दिल्ली की जनता में और बांट दिए। अब ये बात पता चली किसे, गयासुद्दीन तुगलक को। तो उसने अपना एक दूत भेजा। दूत भेजने के बाद जो है दूत ने आके बताया कि सुल्तान का ये फरमान है कि उनके दिल्ली लौटने से पहले जो है आप दिल्ली छोड़कर दिल्ली छोड़कर चले जाइए। अगर आप दिल्ली छोड़कर नहीं जाते हैं तो आपको मौत के घाट उतार दिया जाएगा, यानी मृत्युदंड दे दिया जाएगा। अब जब उन्होंने ये बात सुनी तो निज़ामुद्दीन औलिया जी ने दूत से कहा कि दिल्ली अभी दूर है, जाकर कह दो। उसके बाद जो है जब गयासुद्दीन तुगलक जो है वो बुगारा खान जो है, ये बिगड़ा खान लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ बुगारा खान है, बुगारा खान का विद्रोह नियंत्रित करके बंगाल से वापस लौट रहा था। तो बंगाल से वापस लौटते हुए दिल्ली मतलब दिल्ली में इसके स्वागत के लिए tughalakabaad में लकड़ी का महल बनाया गया, लकड़ी का। अब लकड़ी का महल जो है, अगर हम इतिहासकारों की मानना है तो ये जब लकड़ी के महल में इसके लिए मतलब बहुत ही भव्य समारोह किया गया। इस ल, ये जब लकड़ी के महल में विश्राम करने के लिए गया तो ये जो आयोजित किया गया था इसके लिए समारोह, इसमें हाथी बिदक गया था एक, और हाथी के बिदक जाने के कारण उस लकड़ी के महल में हाथी ने टक्कर मार दी, जिस कारण पूरा महल गिर गया था। और महल के मलबे के नीचे दब जाने के कारण गयासुद्दीन तुगलक की मौत हो गई थी। कब? तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में।
तो ये मतलब कुछ इतिहासकार यही मानते हैं, तो इसके मतलब ज़्यादातर इतिहासकार मानते हैं, तो इस वजह से यही पॉइंट वैलिड है। उसके बाद इसका मकबरा जब दिल्ली में मर, दिल्ली के tughalakabaad में इसकी मृत्यु हुई है तो मकबरा भी कहाँ होना चाहिए, दिल्ली के tughalakabaad में ही है। फिर उसके बाद इसकी मृत्यु के बाद कौन बैठा है, इसका बे-, इसका बेटा जिसका नाम था शहजादा जोना खान, ठीक है, जो आगे चलकर क्या कहलाया, मोहम्मद बिन तुगलक। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे जिसका नाम है मुहम्मद बिन तुगलक। तब तक के लिए नमस्कार। और सबसे बड़ी बात है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, और अगर आपका कोई क्वेश्चन छूट गया है तो उसको कमेंट में बताइए। मैंने पिछली वीडियो में बताया था, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं जी, ठीक है। अगर आपका कोई क्वेश्चन छूट गया है तो आप उसे कमेंट में बताइए, उसे नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।